दोस्तों, बहुत सारे लोगों को कंट्रोलर के वायरिंग के बारे में ज़्यादा पता नहीं चलता है तो आज हम आपको दिखाने वाले हैं कि कंट्रोलर्स के वायरिंग कैसे करते हैं। सबसे पहले आज के एपिसोड में हम सिर्फ दिखाएंगे कि E-Rickshaw का जो कंट्रोलर होता है CY ब्रांड का, तो CY ब्रांड के जो कंट्रोलर्स है 50 एम्पेयर वाले E-Rickshaw के कंट्रोलर, उसकी वायरिंग कैसे करते हैं। तो सबसे पहले तो जिनके पास वायरिंग हार्नेस रहती हैं उनको ये कनेक्शन जो है वो हार्नेस के हिसाब से करने पड़ते हैं, तो उनको कलर कोडिंग जो है वो हार्नेस के हिसाब से मैच करना रहता है। लेकिन कौन सा वायर किस चीज़ के लिए है वो मैं आपको ज़रूर बता सकता हूँ। तो देखिए, सबसे पहले तो ये पॉजिटिव और नेगेटिव वायर आपको दिख रहे हैं, रेड और ब्लैक, तो उसको हम लोग साइड में कर लेते हैं। सबसे पहले ये 48 वोल्ट का कंट्रोलर है, ऐसा 60 वोल्ट का भी आता है, ऐसा 72 वोल्ट का भी आता है। अभी पॉजिटिव नेगेटिव में आपको अगर बैटरी लगाना है और आपका कंट्रोलर 48 वोल्ट का है वो तो उसमें 60 वोल्ट नहीं लगा सकते, और अगर 60 वोल्ट का है और तो उसमें 48 नहीं लगा सकते, क्योंकि 60 वोल्ट का कंट्रोलर 48 वोल्ट से चलेगा नहीं, और 48 वोल्ट के कंट्रोलर को 60 वोल्ट देंगे तो अगर मोटर चलाने का ट्राई करेंगे तो ओवर वोल्टेज की वजह से डैमेज हो सकता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मार्किंग लिखा गया है 48 वोल्ट और 50 एम्पेयर करंट मैक्सिमम है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर जो 50 एम्पेयर करंट लिखा है वो मोटर की कैपेसिटी है, मतलब कि 50 एम्पेयर से ज़्यादा का लोड नहीं लगा सकते। लेकिन बैटरी कैपेसिटी आप कोई भी ले सकते हैं, जैसे 50 एम्पेयर का कंट्रोलर है उसमें आप 50 एम्पेयर की बैटरी, 100 एम्पेयर की बैटरी या 150 एम्पेयर की बैटरी भी डाल सकते हैं। अगर 50 एम्पेयर का कंट्रोलर है और आपका मोटर 50 एम्पेयर कंटिन्यूसली लेता है और 50 एम्पेयर की बैटरी लगाई है तो एक घंटे का बैकअप देगी। अगर आपका मोटर जो है वो 25 एम्पेयर कंटिन्यूसली लेता है और आपने बैटरी 50 एम्पेयर की लगाई है तो दो घंटे का बैकअप देगी। तो मोटर का लोड कितना है उसके ऊपर सारा ये खेल रहता है। फॉर एग्जांपल, अगर 50 एम्पेयर का कंट्रोलर है और आपने 150 एम्पेयर की बैटरी लगाई और मोटर आपका कंटिन्यूसली 50 एम्पेयर लेती है तो 50 50 50 तीन बार आपका 150 एम्पेयर जो है वो तीन घंटे के लिए बैकअप देगा। तो ये थोड़ी सी बेसिक जानकारी है जो काफ़ी लोगों को आ, मतलब आ, थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है कि 50 एम्पेयर के कंट्रोलर में ज़्यादा एम्पेयर की बैटरी लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते। तो लगा सकते हैं, लेकिन 48 वोल्ट होनी चाहिए बैटरी, और 48 वोल्ट की लेड एसिड बैटरी जो है वो 12-12 वोल्ट की चार बैटरी आप लगा सकते हैं। तो ये जो दो वायर है उसमें आपको पॉजिटिव में 48 वोल्ट पॉजिटिव पावर और ब्लैक वायर में पॉजिटिव सॉरी नेगेटिव है ब्लैक वायर। तो रेड वायर में पॉजिटिव 48 वोल्ट और ब्लैक वायर में नेगेटिव 48 वोल्ट लगाने हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको देख सकते हैं तीन वायर्स हैं, येलो, ब्लू और ग्रीन। अभी जैसे आपने पूरा कॉम्बो लिया है मोटर और कंट्रोलर का, तो उसमें येलो, ब्लू और ग्रीन सामने सामने आपके सेट हो जाते हैं। तो येलो के सामने येलो मोटर का वायर आएगा, ग्रीन के सामने ग्रीन और ब्लू के सामने ब्लू आएगा। अगर कोई बार ऐसा होता है कि येलो, ब्लू और ग्रीन सामने सामने लगाने पर मोटर अगर चलती नहीं है या ऐसे हमिंग साउंड करती है हम्म, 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 या अंदर कुछ साउंड आता है या फिर रुक रुक के झटके से चलती है तो फिर ये वायर को इंटरचेंज कर सकते हैं। मतलब कि येलो के सामने येलो आपने अगर लगाया है तो उसको इंटरचेंज करके येलो को ब्लू में या येलो को ग्रीन में लगा के एक दूसरे के साथ इंटरचेंज करके वायर को चेक कर सकते हैं। लेकिन जनरली मोटर का जो वायरिंग का जो कम्युनिकेशन और जो सिंक्रोनाइजेशन होता है वो कलर टू कलर आपका मैच हो ही जाता है, तो ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। कभी-कभी जैसे किसी दूसरे ब्रांड की मोटर है और दूसरे ब्रांड का कंट्रोलर है तो वो इश्यू रहता है। उसके बाद ये मोटर के फेज़ वायर हैं तो इसको हम लोग साइड में रख लेते हैं। अभी मोटर में एक पाँच पिन वाला दूसरा वायर होता है जिसको हम लोग हॉल सेंसर कहते हैं। वो मोटर की जो पोजीशन है आ, मतलब उसके वाइंडिंग की, उसके रोटर की पोजीशन है, उसके हिसाब से उसको फीडबैक देने के लिए ये हॉल सेंसर काम आता है। तो हॉल सेंसर के पाँच वायर हैं, उसको लगाना काफ़ी ज़रूरी रहता है। तो वो भी मोटर के साथ आप इसको मोटर में इसके वायर्स आप देख सकते हैं, इस तरह से पाँच पिन का सॉकेट आएगा, वो उसके सामने लग जाएगा। उसके बाद जो मेन इंपॉर्टेंट वायर है जो काफ़ी लोगों को पता नहीं रहता है, वो ये पर्पल कलर का है। कभी-कभी ये मेटल का जो पार्ट वाला वायर है वो रेड कलर में भी आता है, वो की स्विच का वायर होता है, या तो पर्पल आएगा या रेड आएगा, लेकिन ऐसे सिंगल रहेगा। तो अगर आपको नहीं पता चलता है कि की स्विच का वायर कौन सा है तो आपने जिससे भी मटेरियल लिया है उसको पूछ सकते हैं कि इसमें की स्विच का वायर कौन सा है, क्योंकि की स्विच के वायर को लगाए बिना आपका कंट्रोलर जो है वो स्टार्ट नहीं होता है। ये एक तरीके से इग्निशन स्विच है। जैसे आपने पेट्रोल तो भरवा लिया, लेकिन जब तक चाबी ऑन नहीं करते हैं आपका व्हीकल, पेट्रोल का वाला, वाला व्हीकल जो है वो स्टार्ट नहीं होता है। वैसे ही आपने बैटरी लगा दिया, सब कुछ लगा दिया, लेकिन ये जब तक इसको की इग्निशन नहीं मिलेगा तब तक ये स्टार्ट नहीं होगा। तो इसको जनरली की स्विच के साथ लगाते हैं। अगर किसी को डायरेक्टली शॉर्ट करना है इसको, तो ये पॉजिटिव रेड वायर है, इसको इसके साथ कनेक्ट करके इन दोनों वायर को बैटरी का पॉजिटिव पावर देना पड़ेगा। मतलब कि इसमें पॉजिटिव पावर का 48 वोल्ट पावर देना पड़ता है, तब जाके इग्निशन मिलता है इसको। तो या तो आप इसके इन दोनों के बीच में की स्विच लगा सकते हैं यहाँ पर, या फिर आप इन दोनों को ज्वाइंट करके डायरेक्टली पॉजिटिव दे सकते हैं। उस केस में फिर आपको विदाउट की स्विच ऑपरेट करना पड़ेगा, उसमें की स्विच काम नहीं आएगी। तो हम लोग यही सजेस्ट करेंगे कि यहाँ इन दोनों के बीच में की स्विच के दो वायर है वो लगा दीजिए, और बैटरी का पावर है वो इस रेड वायर को दीजिए। तो ये की स्विच का वायर था।
फिर ये थ्रोटल का वायर है। थ्रोटल का वायर भी काफ़ी कॉमन है। रेड, ब्लैक और ग्रीन वायर का जो सॉकेट होता है वो जनरली थ्रोटल वायर का सॉकेट होता है और वो काफ़ी इजी है क्योंकि ये तीन पिन का सॉकेट है और बाकी कोई तीन पिन के सॉकेट जनरली आते नहीं हैं। अगर आते भी हैं तो कलर के कॉम्बिनेशन अलग होते हैं, जैसे इसमें रेड, ब्लैक और ग्रीन है तो बाकी में अलग कोई अलग कलर का होगा। तो जनरली रेड, ब्लैक और ग्रीन जो है वो एक्सेलरेटर के लिए है, तो इसमें डायरेक्टली थ्रोटल लगेगा। इसके बाद ये जो ब्लू कलर का वायर है, आप देख सकते हैं लाइट ब्लू कलर का वायर है, जिसके ऊपर ये फीमेल पिन लगा हुआ है, ये होल वाला। तो ये जो लाइट ब्लू कलर का वायर है, स्काई ब्लू टाइप का, ये मीटर के लिए आता है। अगर आपके आ, मतलब कंट्रोलर में इस कलर का वायर नहीं है तो कोई और कलर का होगा, लेकिन ये जो है वो डिजिटल मीटर के लिए आता है, तो वो आपको स्पीड इंडिकेशन के लिए काम आता है। ये हाई ब्रेक का वायर है। हाई ब्रेक का वायर उस काम आता है जब आप ब्रेक दबाते हैं तो इसके अंदर से बारह वोल्ट का इनपुट जाता है कंट्रोलर में और ये मोटर को स्टॉप करता है। तो ये बारह वोल्ट इनपुट देने के लिए हाई ब्रेक का काम आता है। उसके बाद ये जो है येलो और ब्लैक वो रिवर्स कर ले करने के लिए वायर आते हैं। तो ये मोटर को रिवर्स घुमाने के लिए आपको काम आएँगे। देखिए मोटर अगर आपका रिवर्स घूम रहा है तो जैसे फॉर एग्जांपल आपने इस दोनों वायर को शॉर्ट किया तो मोटर आपका रिवर्स घूमेगा, लेकिन रिवर्स में उसकी स्पीड जो है वो फुल स्पीड जैसी नहीं आती है, मतलब कि फॉरवर्ड में जो स्पीड आती है उससे रिवर्स में कम स्पीड आती है। अगर आपको मोटर को परमानेंटली रिवर्स करना है तो उसके लिए भी हम लोग अलग से वीडियो बनाएंगे, जिसमें अगर आपका मोटर का डायरेक्शन है उसको परमानेंटली चेंज करना है, जैसे कि फॉरवर्ड में जो चल रहा है वो आपको रिवर्स में चलाना है और रिवर्स में जो चल रहा है उसको फॉरवर्ड में चलाना है, ऐसा कुछ करना है तो आपके लिए अलग से ट्यूटोरियल बनाएंगे, उसमें आपको रिवर्स फॉरवर्ड का पूरा सिस्टम समझाएंगे। लेकिन ये जनरली जो है वो रिवर्स मतलब लो स्पीड रिवर्स के लिए काम आएगा, तो टेम्पररी आप रिवर्स चलाने के लिए इसको यूज़ कर सकते हैं। इसको शॉर्ट करने पर आपका मोटर जो है वो रिवर्स घूमेगा। और ये दो वायर जो बचे हैं जिसमें ये ब्लैक कलर का स्लीव लगाया हुआ है वो एंटी थेफ्ट अलार्म के वायर है। इसको आप रिमोट कंट्रोल के साथ कनेक्ट करके रिमोट से चाबी को ऑन ऑफ करने के लिए काम ले सकते हैं। तो ये जनरली रेड और ब्लैक वायर जो है वो पॉजिटिव नेगेटिव रहते हैं और ये की स्विच को ऑपरेट करने के लिए, रिमोट को ऑपरेट करने के लिए अलार्म सिस्टम के वायर रहते हैं। ये सामने सामने अलार्म सिस्टम में भी ऐसे ही सॉकेट आते हैं, तो मतलब आप उसको डायरेक्टली इसके साथ कनेक्ट करके सीधा सा अलार्म काम में ले सकते हैं। तो इतने जनरल वायर हैं। इसके अलावा कुछ कंट्रोलर में थोड़े से एक्स्ट्रा वायर आते हैं, जैसे कि ये हाई ब्रेक का वायर सिर्फ एक दिया है, उसके बदले लो लेवल ब्रेक का वायर दिया रहता है, जिसमें दोनों वायर को शॉर्ट करने पर ब्रेक लग जाती है, तो वो भी आप काम में ले सकते हैं ब्रेक लगाने के लिए। हाई ब्रेक में आपको 12 वोल्ट का इनपुट देना पड़ता है और वो लो लेवल ब्रेक में खाली वायर को शॉर्ट करना पड़ता है। तो और भी काफ़ी सारे अलग अलग फीचर्स रहते हैं, लेकिन ये बेसिक फीचर्स लगाने पर आपका काम हो जाता है। तो ई रिक्शों के कंट्रोलर की वायरिंग कैसे करते हैं उसका ये बेसिक डेमो था। उसके लिए मैंने आपको शुरू से आपको थोड़ा थोड़ा समझा दिया, फिर भी एक बार दिखा देता हूँ। ये दो वायर बैटरी के हैं, बैटरी में पॉजिटिव नेगेटिव इनपुट देने के लिए हैं। इसको रेड में पॉजिटिव और ब्लैक में नेगेटिव 48 वोल्ट का इनपुट देना है। इसको डायरेक्टली मोटर के साथ लगाना है, इसको भी हॉल सेंसर को मोटर में लगाना है। ये की स्विच का वायर है, तो पॉजिटिव वायर और इस के बीच में ये जो पर्पल वायर है इसके बीच में आपको की स्विच लगानी है। अगर डायरेक्ट लगाना है तो इसको दोनों को शॉर्ट करके, मतलब इन दोनों को वायर को छील के इन दोनों को जॉइंट करके फिर इसके अंदर डायरेक्टली 48 वोल्ट का पॉजिटिव सप्लाई दे सकते हैं। उस केस में फिर की स्विच आपका कोई काम में नहीं आएगा। ये आपका थ्रोटल वायर है, ये मीटर के लिए है, डिजिटल मीटर स्पीड इंडिकेटर के लिए है, ये एंटी थेफ्ट अलार्म सिस्टम के लिए है, ये येलो और ब्लैक जो है वो रिवर्स वायर है, और ये जो एक सिंगल पर्पल कलर का वायर है वो आपका हाई ब्रेक का वायर है। तो ये बेसिक डेमो डेमो था और बेसिक जानकारी थी। इसके अलावा अगर आपको कोई इश्यू है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, और बाकी डिटेल्स और बाकी जानकारी के लिए भी हम आपको नए नए वीडियोस के साथ आपको अवेयर करते रहेंगे। तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको मिल जाए। और हाँ, बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए ताकि तुरंत आपको नोटिफिकेशन आ जाए कि भाई हमारा वीडियो आ गया है। और तो और अगर कुछ आपको बताना है तो आप हमें डायरेक्टली हमारे जो चैनल है उस पर कोई भी वीडियो के नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपको कोई जानकारी है तो डिस्क्रिप्शन में हमारी डिटेल्स हैं, उसको कांटेक्ट करके आप हमें डायरेक्टली कांटेक्ट भी कर सकते हैं। Thank you दोस्तों, thank you.